वेल्कम टो टेग एक्सपर्टीज दोस्तों आज की स्यूडियों में मैं आपको बताने वाला हूं कि जो लोग मर जाते तो उनके फेस्बूक अकाउंट का क्या होता है तो दोस्तों अब आप खुछ सूचिए कि आप अगर चले जाती इस दुनिया से तो आपका फेस्बूक अकाउंट को यूज़ करेगा क्या वो डिलीट हो जाएगा कुछ समय अगर आप उसको नहीं यूज़ करेंगे तो वो डिलीट तो नहीं होगा वो ऐसे पढ़ा रहेगा तो मैं आपको बता दू कि आप अब फेस्बूक नहीं एक नया फीचर लांच किया है मतलब अवी नय लाँच किया उसको कहते हैं लेगयिसी आप बशायर नहीं तो इस वीडियो के लास में मैं आपको बताओंगा कि किस तरह आपके Let's work! Legacy Contact का सीधा सीधा मतलब यह है कि आपके अकाउंट का कोई रखवाला मतलब आप अगर चले जाओगे तो आपके अकाउंट का कोई रखवाला होना चाहिए अब Legacy Contact मतलब आप जाने के बात कोन संभालेगा आपके अकाउंट को तो first thing तो मैं आपको ये बता दू कि legacy contact एक feature है जो आप किसी भी आपके family member को आप दे सकते हैं मतलब आप अगर गुजर गए तो आपके बाद कोई family member मतलब आप पहले से ही आपको legacy contact बनाना पड़ेगा पहले से तो वो family member फिर उस account पे कुछ चीज़े कर सकता है जैसे कि legacy contact में जब कोई आदमी बुजर जाता है उसका legacy contact होगा किसी दूसरी के हाथ में तो वो वो इंसान उसके account पे कुछ post कर सकता है उसके friend request accept कर सकता है कुछ post भी कर सकता है उसका कुछ आखरी message होगा जो सबके लिए होगा तो post भी कर सकता है और plus friend request भी accept कर सकता है मैसेज भी कर सकता है, message भी कर सकता है तो ये कुछ चीजे हैं जो legacy contact जिसके हाथ में चला जाएगा वो इनसान वो कर सकता है तो legacy contract में ये कुछ अधिकार दिये हुए है और दूसरी बात क्या है? उसमें सारे अधिकार नहीं दिये हुए कुछ चीज़े जो लेगशी कॉंट्राइक्ट वह फशाथा हाथ में लेकर नहीं करता है तो पुराई पोस्त पूस्त क किया है वह छाटी करता उनके बढ़तनी वाइं हेस तो लेगशी कॉंटक्ष अच्छा आपनेक्ट यह जो फीज्बूक ने बनाया तो आपके मन में ये वीडियो बनाने का मेरा सिर्फ यही मतलब ही कि आपके मन में एक सवाल रहता है कि फेस्बूक में अगर कोई गुजर जाता है तो फेस्बूक पर उसके फेस्बूक अकॉंट में होता है तो legacy contact यह एक अब उसके मर जाने के बाद कोई legacy account नहीं बना सकता उसके जब जिन्दा है मतलब आप बना सकते हैं legacy contact तो यह भी एक चीज थी जो technology से बहुत related थी इसलिए मैंने यह बता दी